पाली जिले में भाजपा नेता और उनके भाई के घर से 46 तोला सोने के गहने चोरी करने वाला और कोई नहीं उनकी डेरी पर पार्ट टाइम काम करने वाला इलेक्ट्रिशन रमेश प्रजापत निकला, जो सरकारी करमचारी है और पाली डिसकॉम में लाइन मैन के पद पर कार आरोपी पिछले करीब एक साल से उनके यहां काम करता था ऐसे में डेरी, किसान केसरी गार्डन और घर पर इलेक्ट्रिक संबंधित काम होने पर आता जाता रहता था पुलिस की पूछताच में आरोपी ने गहने चुराना स्वीकार किया इस पर पुलिस ने उसे गिरफतार किया